कल्चर हो गया। अगला टॉपिक आपका है बेटा यहाँ पर Protected Cultivation, जिसको हम बोलते हैं संरक्षित खेती। संरक्षित खेती मतलब जिसका संरक्षण करके और खेती की विधि को अपनाना। आज क्यों हमको ये आवश्यक हो गया है कि संरक्षित खेती करना है? संरक्षित खेती क्योंकि with globalization of market, shrinking of land, मतलब लैंड बहुत कम होता जा रहा है, जो हमारा ग्लोबल वार्मिंग चेंज होता जाता है, चेंज इन क्लाइमेट, क्लाइमेट बदलता जा रहा है। तो that Protected Cultivation of high value crops, यहाँ पर क्या है कि हम Protected Cultivation करके और हाई वैल्यू का क्रॉप यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि तैयार कर सकते हैं। Single most important technology for यहाँ पर रेजिंग, इस तरीके से आप कह सकते हैं कि क्लाइमेट चेंज को देखते हुए और लैंड का देखते हैं कि सिकुड़ता हुआ लैंड कम होता हुआ जा रहा है, क्योंकि ज़्यादातर इंडस्ट्रियल क्षेत्र होते जा रहे हैं और अर्बन क्षेत्र बढ़ रहे हैं। इस वजह से हम क्या कर रहे हैं, इस, इस वजह से हमको प्रोटेक्टेड एक संरक्षित खेती करने का आवश्यकता पड़ा कि जिससे हमको एक अच्छे क्वालिटी का प्रोड्यूस मिल सके। इसके लिए क्या क्या करते हैं, हाई प्रोडक्टिविटी मतलब ज़्यादा उत्पादकता लेने के लिए कि हमारा किसी तरीके से जब हम प्रोडक्टिव कर देते हैं, मतलब संरक्षित कर देंगे उस खेती को, ढक कर करेंगे तो क्या होगा बेटा, लॉस बहुत कम होगा। तो लॉस कम होगा तो इसका मतलब हमको जो हमारा उत्पादकता है वो बढ़ जाएगा। इम्प्रूव क्वालिटी, क्वालिटी इम्प्रूव हो जाएगी। जैसे एक आप एक लौकी तैयार कर रहे हैं खेत के बाहर और वही चीज़ अगर आप संरक्षित करके बढ़िया उसको तो एक अच्छे क्वालिटी का आप कह सकते हैं कि लौकी मिलेगा। जो भी फसल है अगर उसको आप ढककर या उसको करके या उसको करते हैं ढककर या आप संरक्षण करके करते हैं तो एक अच्छी क्वालिटी का मिलेगा। या आप कह सकते हैं कि प्रॉफिटेबल रिटर्न्स, हमको एक अच्छा प्रॉफिट होगा, एक अच्छा उससे लॉस मिल सके, मिल सकेगा। तो यहाँ पर ये तो था इंट्रोडक्शन। अगर बेटा आप हमारे चैनल पर नए हों तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों तक, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास आज के समय के लिए है, इसको आप लोग शेयर करें। फिर देखते हैं बेटा कि Protected Cultivation, तो यहाँ पर ये टेक्निक, यहाँ पर देखते हैं कि माइक्रो क्लाइमेट, यहाँ पर, अ, the plant control the fuel, यहाँ पर जो भी क्लाइमेट्स है उसको, जो भी जलवायु, जलवायु को आप तरीके से कह सकते हैं कि कंट्रोल करके और फसलों को, अ, अ, फसलों को हम वेदर में कंट्रोल करके, मौसम से कंट्रोल करके और पौधों को तैयार किया जाता है। तो Protected Cultivation इसके लिए क्या क्या, तो कंजर्वेशन ऑफ मॉइस्चर, नमी को कंजर्व करके, और efficient use of energy mainly solar, उसकी भी सोलर एनर्जी का एफिशिएंट मात्रा में उपयोग करके और खेती करने की बात यहाँ पर होती है।
आगे देखते हैं कि बेटा यहाँ पर कि Protected Cultivation के लिए कौन से पोटेंशियल क्रॉप यहाँ पर अच्छे होते हैं, किन किन फसलों के लिए अच्छा होता है। जैसे green technology is more suitable to vegetable crops such as जैसे टोमेटो, आपको जैसे आप टमाटर की खेती करने के लिए बढ़िया होता है। उसके बाद में कैप्सिकम या आपका यहाँ पर कुकुम्बर या इस तरीके से अलग-अलग कैबेज, चिल्ली, इस सब के लिए, कैलीफ्लावर, इस सब के लिए ग्रीन हाउस बड़ा अच्छा है। जैसे फ्लावर में है, जैसे आपका, अ, गुलाब का एक अच्छे अच्छे कलर में गुलाब का और विभिन्न प्रकार के आप देखते हैं कि, अ, फूलों की खेती के लिए ग्रीन हाउस बहुत अच्छा रखता है। आगे देखते हैं कि ग्रीन हाउस का नीड क्या है, आवश्यकता और आवश्यकता इसका क्या है, ये चीज़ भी देखते हैं कि नीड क्या होगा इसका। तो नीड ऑफ Protected Cultivation, इसका नीड क्या होगा, ज़्यादा उत्पादन लेने के लिए। अगर हम खेत को सुरक्षित रखेंगे, संरक्षित, भाई जैसे हम घर बना के रखते हैं, रहते हैं, तो घर बना करके रहते हैं तो भाई हम बरसात से, उसके बाद में बरसात से, हवा से, ठंड से, गर्म से, सब चीज़ से सुरक्षित है। हमारे क्या है कि सिर पर छत है, हमारा प्रोटेक्शन। इसी तरीके से अगर फसलों में प्रोडक्शन अच्छा होगा तो ज़्यादा उत्पादन मिल सकता है। यार उसके बाद में ईयर अराउंड कल्टीवेशन, पूरे वर्ष इसमें आप खेती कर सकते हैं। बेटर क्वालिटी, एक अच्छी क्वालिटी मिल सकती है। ऑफ सीजन प्रोडक्शन, मतलब जो फसल का सीजन नहीं तो उसके अंतर्गत हम एक क्लाइमेट उस क्रॉप के अकॉर्डिंग डेवलपमेंट करके और ऑफ सीजन का फसल भी इसमें हम ले सकते हैं, बड़ा अच्छा है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं कि प्रोडक्शन लेने का बड़ा अच्छा है। और फिर जनरेट सेल्फ, यहाँ पर इम्प्रूवमेंट, तो इस तरीके से जो एजुकेटेड, तो आप कह सकते हैं कि यूथ उनको डेवलप करके और एक अच्छा लाभ भी कमा सकते हैं, तो ये भी एक होता है। तो पेस्टिसाइड वगैरह बहुत कम मात्रा में इसका उपयोग होगा। जब प्रोटेक्शन रहेगा तो उसमें अगर रोगों का या कीटों का प्रकोप नहीं होगा तो पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड, इस सब का कंट्रोल, पॉलिनेट, पॉलिनेशन, हम पॉलिनेशन को भी अगर जो कभी-कभी होता है कि जैसे दो वैरायटी का, एक यहाँ पर हम कोई दूसरा गेहूँ की वैरायटी लगाएँ, कोई दूसरा, तो हो सकता है इसका, इसका पॉलन एक दूसरे से क्रॉस हो सकता है। लेकिन इसमें क्या होता है कि कंट्रोल पॉलिनेटेड, तो ये भी कंट्रोल कर सकते हैं हम। या जो भी वेदर को भी आप आसानी से जो भी कंडीशंस उसको भी कंट्रोल करके आप वहाँ पर खेती की जा सकती है। या वीड, वीड फ्री कल्टीवेशन, वहाँ पर, अ, जैसे खरपतवार को नियंत्रित करके भी खेती प्रमुख तौर पर कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखते हैं कि किन क्षेत्रों में कितना ज़्यादा Protected Cultivation किया जा रहा है। सबसे ज़्यादा चाइना में किया जाता है, 81 लगभग आप हेक्टेयर इसके बाद में भारत में अगर हम देखें तो 25 केवल एरिया हेक्टेयर में मिलियन हेक्टेयर आप कह सकते हैं इसमें होगा। इतने एरिया में केवल इसकी खेती प्रमुख तौर पर किया जाता है। तो principle of green house green house का मेन सिद्धांत क्या है? तो ग्रीन हाउस का सिद्धांत क्या है कि इसमें जो भी सन का जो सोर्स जो इसका प्लांट तक हमारे अच्छे तरीके से जा सके, वेब जिससे हीट अराउंड जो अंदर का आ, कह सकते हैं उसके अंदर का एरिया वो अच्छी तरीके से हीट हो और रेज और ग्लास से वहाँ पर थ्रू बाहर न निकलने पाए और टेम्परेचर जिससे एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर वो ज़्यादा कह सकते हैं कि वार्म एयर हो, उसके अंदर गर्म हवा हो, ये सब इसका सिद्धांत यहाँ पर देखते हैं। और उसके बाद में ओरिएंटेशन इसका अगर देखें तो green house will be oriented north south area में अगर लगाते हैं तो उस टाइम क्या होता है कि सनलाइट का इफेक्ट अच्छे तरीके से उसमें समर और विंटर दोनों सीजन में आप कह सकते हैं कि सनलाइट का इफेक्ट उसके ऊपर अच्छे तरीके से पड़ता है। ये आप देखेंगे तो यहाँ पर ग्रीन हाउस का ये प्रभाव इसमें अलग अलग तरीके से ऊपर से कैसे बैंडिंग किए हैं। इसमें आप देखते हैं कि स्प्रिंकलर इरिगेशन के लिए अच्छी बौछारी सिंचाई भी कर सकते हैं। इसमें ड्रिप इरिगेशन भी अपना सकते हैं या ड्रिप एरिया यहाँ पर ड्रिप इरिगेशन, स्प्रिंकलर इरिगेशन, इस सबको अच्छे तरीके से डेवलप करके और खेती आसानी से यहाँ पर की जा सकती है। जैसे कुकुम्बर है, टोमेटो है, चिल्ली है या प्लांट का रूट डेवलपमेंट यहाँ पर इसे दिखाया गया किस तरीके से डेवलपमेंट इसके अंतर्गत होता है। तो टोमेटो इस फील्ड कंडीशंस फील्ड कंडीशंस में यहाँ पर टोमेटो है और वही टमाटर आप देखिए प्रोटेक्टेड में है, तो इसके और इसके क्वालिटी में आपको दिख रहा है। यहाँ पर भी देखते हैं ये बाहर है और ये अंदर इसका आपको फसल देख सकते हैं। उसके बाद में तो दो प्रकार टाइप्स ऑफ ग्रीन हाउस, तो green house classified into two types based and in different shape and size. तो वहाँ पर अलग अलग जैसे फिश फिश स्टैंडिंग और ये आपका अटैच्ड, दो प्रकार का इसमें ग्रीन हाउस अटैच्ड में अगर देखते हैं तो इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या होगा। जैसे आप किसी अटैच्ड किसी कह सकते हैं घर के पास या कहीं पर अटैच करके भी इसको आप लगा सकते हो, उगा सकते हैं। तो इसका डिसएडवांटेज क्या है कि प्रॉपर मात्रा में इसको सनलाइट नहीं मिल पाता है, ये अच्छे तरीके से यूज़फुल नहीं हो सकता है। वहीं पर बैन स्पॉन मतलब जो बाहर एरिया में इसको आप लगाते हैं तो वो एरिया के लिए अच्छा रहता है। तो प्राइवेट वहाँ पर जो प्राइवेट प्रोवाइडेड मोर यहाँ पर usable space can be lands, यहाँ पर फुल साइज़ का और अच्छे तरीके से आप एक आ, कह सकते हैं बना सकते हैं, या विदाउट माउंटेड इसमें बनाएंगे तो ऐसे में affected in south east side और हाउस इस तरीके से साउथ ईस्ट साइड में यहाँ पर ग्लास लगा करके और यहाँ पर डेवलप कर सकते हैं। यहाँ पर प्रीहैंडिंग करके अलग अलग तरीके से स्पेस स्ट्रक्चर डेवलप करके इस प्रकार से भी यहाँ पर कह सकते हैं कि इसका डेवलपमेंट अच्छे तरीके से आप कर सकते हैं। या यहाँ पर आप देखते हैं कि फर्टी इरिगेशन सिस्टम अपना सकते हैं कि जिससे सिंचाई के साथ साथ इसमें उर्वरकों का भी उपयोग हो सके। तो ferti irrigation fertigation is the application of fertilizer यहाँ पर, या सॉइल अमेंडमेंट या अदर जो भी सॉल्युबल प्रोडक्ट्स है उस सबको इरिगेशन के माध्यम से दे सकते हैं। तो इससे न्यूट्रिएंट भी कम लगता है और वो न्यूट्रिएंट प्लांट को बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी होता है। तो फर्टिगेशन के लिए भी बहुत अच्छा, जो क्लाइमेटिक कंडीशन है उसके लिए बहुत अच्छा होता है। ग्रीन हाउस का एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है? तो एडवांटेज क्या है कि फसल की सुरक्षा रहती है, एक अच्छा फसल मिल सकता है और ज़्यादा उत्पादन भी होता है। और आप आप कह सकते हैं कि डिजीज़ फ्री प्लांट यहाँ पर मिल जाता है, डिजीज़ और पेस्ट का उन सब का कोई ज़्यादा प्रकोप नहीं होता है। डिसएडवांटेज में क्या होता है कि भाई जो प्रारंभिक लागत, जो इनिशियल कॉस्ट होता है, वो इनिशियल कॉस्ट इसका क्या होता है, ज़्यादा होता है। यहाँ पर नॉलेज की भी एक अच्छी आवश्यकता होगी कि अगर जो स्किल्ड लेबर होगा उसी के इसके अंतर्गत वो अच्छे तरीके से कार्य कर सकता है। तो ये आपका Protected Cultivation में कि कैसे संरक्षण करके और खेती की जाए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिल सके।